YouTube channel parikshasahpathi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। जैसे कि आपको पता ही है, ये हमारे library_science की क्लास होती है। आपको डेली टीजीटी library_science के क्वेश्चन कराए जाते हैं। ये आपकी library_science की क्लास है। चलिए, कल आपको क्लास नहीं मिली थी, तबीयत खराब होने की वजह से कल आपकी जो क्लास थी वो हुई नहीं थी। चलिए अब टाइम वेस्ट न करते हुए अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते। उससे पहले आपने अगर टीजीटी, एसएसटी और टीजीटी साइंस का अगर आपने पेपर दिया हो तो उसमें जो क्वेश्चन थे वे रिपीटेड क्वेश्चन हुए, तो उसी तरह आपके जो library_science है उसमें भी जो क्वेश्चन हो गए वे रिपीटेड हो गए। तो उससे प्रीवियस ईयर के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपके रिपीट हो रहे हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको मिले हैं। जो टीजीटी साइंस और टीजीटी एसएसटी का जो पेपर हुआ है उसमें जो प्रीवियस ईयर में पेपर थे हुआ है उसी में से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इसीलिए आपको library_science के भी प्रीवियस ईयर के पेपर निकालने चाहिए। प्रीवियस ईयर के अगर आपको पेपर चाहिए तो जो प्रीवियस ईयर के पेपर है वो आपको साइट पे मिल जाएगा। उसका जो लिंक होगा वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीस रुपये में, तीस रुपये में आपको टीजीटी के प्रीवियस ईयर के पेपर मिल जाएंगे। टीजीटी library_science के प्रीवियस ईयर के पेपर मिल जाएंगे। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर किसी को परचेज़ करने हैं तो आप कर सकते हो, क्योंकि प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन आपके मिल रहे हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं अब हम। आपकी जो संडे में क्लास हुई थी, आप संडे में आपने ट्वेंटी तक क्वेश्चन कर लेते, बीस क्वेश्चन हम कर चुके थे। चलिए आज बीस से आगे के जो क्वेश्चन है वे करेंगे। आप प्रीवियस ईयर के अगर क्वेश्चन, अगर आपको प्रीवियस ईयर के पेपर निकालने हैं, प्रीवियस ईयर के पेपर अगर आपको चाहिए, ओल्ड पेपर से आपको पेपर में क्वेश्चन मिल रहे हैं, अगर आपको ओल्ड पेपर चाहिए तो आपको जो लिंक होगा वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मात्र तीस रुपये में, केवल तीस रुपये में आपको प्रीवियस ईयर के पेपर मिल रहे हैं। प्रीवियस ईयर के पेपर आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। प्रीवियस ईयर से कुछ ना कुछ आपको मिलता है जो आपको एग्जाम में देखने को मिलता है। बहुत से क्वेश्चन आपके रिपीट होते हैं जो आपके प्रीवियस ईयर से होते हैं। तो प्रीवियस ईयर के पेपर अगर आपको चाहिए तो आप परचेस कर सकते हो। आगे मर्जी आपकी है, आपको परचेस करने हैं या नहीं, लेकिन आपके लिए अवेलेबल है, प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हो। क्वेश्चन अब आपका twenty one, question number twenty one आपका क्वेश्चन है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन में पूछा गया है, which among the following are true about publication element of I S B N? I S B N. Question 21 में दिया गया which among the following are true about publication element of ISBN. निम्न में से कौन आईएसबीएन के प्रकाशन तत्व के बारे में सही है? तो कौन बताना है आपको जो आईएसबीएन के जो प्रकाशन तत्व है उसके बारे में सही है। ऑप्शन ए अब आपका वेरिएबल लेंथ, परिवर्ती लंबाई। Option B up to 5 digit, 5 अंकों तक। ऑप्शन सी फिक्स्ड लेंथ, नियत लंबाई। Option D up to 6 digit, 6 अंकों तक। तो क्वेश्चन था आपका निम्न में से कौन आईएसबीएन के जो प्रकाशन तत्व है उसके बारे में सही है। तो क्या सही है? तो क्या आपका कौन कौन से इसमें से सही है आपको बताना है। तो कौन कौन से सही है आपके? जो वेरिएबल लेंथ है यानी परिवर्ती लंबाई है ये आपका सही है। नेक्स्ट आपका क्या सही है? आपका अप टू 6 डिजिट, 6 अंकों तक, ये दोनों के दोनों क्या आपके सही है। तो परिवर्ती लंबाई और 6 अंकों तक दोनों के दोनों आपके आईएसबीएन के सही है। आईएसबीएन क्या है आपका? जो आईएसबीएन है आईएसबीएन, तो इसका जो फुल फॉर्म है आपकी international standard book number, book number ये आपका है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर, इसकी फुल फॉर्म है आईएसबीएन की, आईएसबीएन की ये फुल फॉर्म है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं अब हम। इसका जो अरेंजमेंट होगा आपका पहला यानी कि ए और डी क्या इसका सही है? ए और डी दोनों के दोनों are correct, A D are correct. चलिए नेक्स्ट पेज पर इसके कोड दिए गए होंगे वे देखते हैं। क्वेश्चन ये अब आपके कोड आ चुके हैं, कोड में दिया गया है फर्स्ट है आपका option A, A D are correct, A D क्या है सही है। Option B A B D are correct, A B और डी की सही है। Option C B C D are correct, B C और डी सही है। Option D A C are correct, A और सी क्या है सही है। तो बताइए कौन सा सही है। क्वेश्चन 21 बताइए आपका इसका राइट आंसर था आपका, आपने अभी देखा इसमें क्या था, ए और डी क्या था आपका सही था, ए डी सही था। तो क्वेश्चन 21 का ऑप्शन है आपका राइट आंसर है, जिसमें आपको दिया गया था परिवर्ती लंबाई, क्या परिवर्ती लंबाई, परिवर्ती लंबाई थी आपकी variable, variable length, variable length आपका सही था। और सिक्स डिजिट, सिक्स डिजिट ये दोनों के दोनों क्या थे आपके सही थे, 6 डिजिट यानी 6 अंकों।
छः अंकों तक। ये दोनों ऑप्शन क्या थे आपके? सही थे। ए डी आपको दिया था, दोनों के दोनों आपके सही थे, ये ए डी आर सही। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number twenty two. Question number twenty two आपका दिया गया है। क्वेश्चन ट्वेंटी टू में दिया गया arrange the following events according to their year of occurrence. Arrange the following events according to their year of occurrence. निम्नलिखित घटनाओं को उनके गठित होने के क्रम में क्या करना है आपको? व्यवस्थित करना है। तो निम्नलिखित घटनाओं को उनके घटित होने के क्रम में व्यवस्थित करें। ए है आपका establishment of documentation research and training centre, प्रलेखन अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना। बी है आपका first meeting of classification research group London, वर्गीकरण शोध समूह लंदन की प्रथम बैठक। सी है आपका publication of broad system of ordering BSO, broad system of ordering BSO का प्रकाशन। डी है आपका formation of F I D F I D C A, तो F I D C A की रचना, ऋषि ए डी की रचना आपको दिया गया है। इसमें आपको बताना था जो क्वेश्चन ट्वेंटी टू आपको अरेंज करना है उनके घटित यानी कि अकॉर्डिंग टू their year, उनके ईयर यानी सन के अकॉर्डिंग क्या करना है आपको, उन्हें अरेंज करना है। ये चार आपको दिए गए हैं, तो इसका जो अरेंजमेंट होगा, अरेंजमेंट आपको देखना है। तो पहले क्या होगा, पहले आपका है फॉर्मेशन ऑफ, पहले क्या होगा आपका, पहले आपका दिया गया है formation of F I D F F I D C A की रचना, डी आपका पहले होगा। देन क्या है आपका, देन आपका होगा first meeting of classification research group London, वर्गीकरण शोध समूह लंदन की प्रथम बैठक। देन क्या है आपका, देन आपका ए होगा establish establishment of documentation research and training centre, प्रलेखन अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना। नेक्स्ट आपका बचता है C, publication of broad system of ordering BSO, broad system of ordering BSO का प्रकाशन। यह आपका इस तरह सीक्वेंस बनता है। डी बी ए सी क्या होगा इसका सीक्वेंस है। चलिए देखते हैं कौन से कोड में आपको बी डी ए सी दिया गया है। नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं। नेक्स्ट पेज है अब आपका, नेक्स्ट पेज पर आपको कोड दिए गए। कोड ए है आपका option A, A B D C, option B D B C A, option C D B A C, option D D C A B. तो जो आपकी अरेंजमेंट थी वो क्या थी, डी बी ए सी, ये क्या था आपने अभी अरेंज किया था। तो इस कौन से ऑप्शन में आपको दिया गया है, ऑप्शन सी में आपको डी बी ए सी दिया गया है। तो क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन सी क्या है आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन ट्वेंटी टू का ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन आपका question number twenty three, question number twenty three आपका दिया गया है। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री है, Which of the following important objectives included in objectives lay down by RRRLF for its operation? Which of the following important objectives included in objectives laid down by RRRLF for its operation? RRLF की फुल फॉर्म क्या आपकी? राजा राम मोहन रॉय library फाउंडेशन, जिसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ बहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। इनकी जो उन्नीस सौ बहत्तर में क्या होती स्थापना हुई थी, कहाँ पर? कोलकाता में। कोलकाता जो इसका मुख्यालय है वो कहाँ पर है आर आर एल एफ का? तो इसका जो आर आर एल एफ है इसकी जो स्थापना थी वो उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी। कौन से? दो सौवें, जो राजा राम मोहन रॉय थे उनके दो सौवें जन्मदिन पर। कब? दो सौवें जन्मदिन पर इनकी इसकी स्थापना की गई थी। क्वेश्चन में अब आपका दिया गया निम्नलिखित में से कौन से महत्वपूर्ण उद्देश्य, कौन से महत्वपूर्ण उद्देश्य R R R L F, R R L F द्वारा अपने प्रचालन के लिए निर्धारित उनतीस उद्देश्यों में शामिल है। कितने उद्देश्यों में? उनतीस उद्देश्यों में। क्वेश्चन में दिया गया आपका क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री में निम्नलिखित में से कौन से महत्वपूर्ण उद्देश्य है R R R L F द्वारा अपने प्रचालन के लिए निर्धारित उनतीस उद्देश्यों में शामिल है। पहला ए है आपका to promote library movement in the country, देश में पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा देना। बी है आपका to initiate a national library policy and to work towards its adoption by the central and state government, एक राष्ट्रीय पुस्तकालय नीति प्रतिपादित करना और केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा इसे स्वीकृत कराने के लिए कार्य देना। आपको दो दिए गए हैं, इसमें जो था आपका ए और बी क्या है आपका दोनों सही है, इसमें ए भी आपका सही है। To promote library movement in the country, देश में पुस्तकालय आंदोलन को बढ़ावा देना। बी है आपका to initiate a national library policy and to work towards it adoption by the central and state government, एक राष्ट्रीय पुस्तकालय नीति प्रतिपादित करना और केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा इसे स्वीकृत कराने के लिए कार्य करना। दोनों आपके सही है। चलिए नेक्स्ट पेज पर देखते हैं अब हम। नेक्स्ट है अब आपका सी। नेक्स्ट पर क्या दिया गया आपको? सी दिया गया है to Propagate the adoption of library legislation in the country, देश में पुस्तकालय विधायन की स्वीकृति के लिए प्रचार करना, ये भी क्या है आपका सही है। नेक्स्ट आपका D, to maintain a database of qualified librarians, अर्हता प्राप्त पुस्तकालय अध्यक्षों का डेटाबेस बनाए रखना, ये डी जो है आपका गलत है। चलिए देखते हैं कौन से ऑप्शन में आपको ए बी सी करेक्ट दिया गया। ऑप्शन है अब आपका A B and C are correct, A B और सी सही है। Option B, B C and D are correct, B C और डी सही है। ऑप्शन सी ए सी और डी करेक्ट है, सही है। Option D A B and D are correct, A B और डी सही है। तो क्वेश्चन 23 का राइट आंसर क्या है आपका? क्वेश्चन 23 का आपने देखा था अभी ए बी और सी क्या थे, तीनों आपके सही थे, और डी वाला जो लास्ट वाला था आपका वो गलत था, तो ए बी सी इसमें सही है। क्वेश्चन 23 का ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा अब आपका क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 आपका दिया गया है। क्वेश्चन 24 में पूछा गया the world digital library, world digital library यानी W D L, world digital library यानी डब्ल्यू डी एल, जहाँ पर भी आपको डब्ल्यू डी एल मिल गया तो इसका क्या मतलब है आपका world digital library. World digital library is an international collaboration led by, तो वर्ल्ड डिजिटल library डब्ल्यू डी एल एक अंतर्राष्ट्रीय सहयोग है जो किसकी अगुवाई में है, जो किसकी अगुवाई में है, तो बताइए किसकी अगुवाई में है, आपको बताना है। जो वर्ल्ड डिजिटल library है आपकी डब्ल्यू डी एल एक अंतर्राष्ट्रीय सहयोग है जो किसकी अगुवाई में है, तो किसकी अगुवाई में है यानी कोलैबोरेशन लेड है में है, तो बताइए किसकी अगुवाई में है। ऑप्शन है आपका IFLA with support of library Congress, library of Congress की सहायता से इफ्ला की। Option B CILIP with support of UNESCO, UNESCO की सहायता से स्लिप की। Option C CILIP with support of IFLA, IFLA की सहायता से स्लिप की। Option D library of Congress with support of UNESCO, UNESCO की सहायता से library ऑफ कांग्रेस की। तो जो क्वेश्चन है आपका 24 बताइए किसकी अगुवाई में है, किसकी अगुवाई में आपको बताना है, तो किसकी अगुवाई में है, अगुवाई में यह है library of Congress with support of UNESCO, UNESCO की सहायता से library ऑफ कांग्रेस की। क्वेश्चन 24 का ऑप्शन डी क्या आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन 24 का ऑप्शन डी राइट आंसर है। जो आपका यूनेस्को, जैसे आपकी टर्म दी गई है यूनेस्को टर्म होगी, इफ्ला स्लिप हो गया, इफ्ला हो गया, ए एल ए हो गया आपका, I L P हो गया, यूनिसिस्ट हो गया, इस तरह के जो टर्म है आपको इन टर्म के फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। आईएसबीएन हो गया, इस तरह की जो टर्म आपको दी गई है, जैसे डब्ल्यू डी एल है, ये टर्म की जो फुल फॉर्म है और इसकी जो स्थापना ईयर आपको इनका पता होना चाहिए। चलिए क्वेश्चन 24 का ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 है अब आपका, which which of the following are associated with UNESCO program. निम्नलिखित में से यूनेस्को कार्यक्रम से कौन-कौन संबंधित है? जो आपके निम्नलिखित जो चार आपको दिए गए इनमें से जो यूनेस्को कार्यक्रम यानी यूनेस्को प्रोग्राम से जो रिलेट है, एसोसिएट है, वो कौन-कौन से प्रोग्राम है, वो कौन-कौन से कार्यक्रम है, आपने बताना है। ऑप्शन ए, इसका जो ऑप्शन है आपका ए में दिया गया आपका general information programme PGI, general information programme PGI. B है आपका world scientific information system. Then आपका सी है यूनिवर्सल अवेलेबिलिटी ऑफ पब्लिकेशन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब हम। नेक्स्ट पर क्या आपका डी दिया गया है, डी पर आपका है international standard bibliography description I S B A D. तो ये आपका कूट, अब आपका जो कूट है, कूट में आपको बताना है कौन कौन सा क्या है आपका यूनेस्को यानी कि यूनेस्को कार्यक्रम से संबंधित है। तो कौन कौन सा आपका संबंधित होगा, चलिए देखते हैं यूनेस्को से कौन कौन सा आपका संबंधित है। पहला आपका दिया गया A B are correct, A B सही है। Option B A C are correct, A और सी सही है। Option C A D are correct, A और डी सही है। Option D B C are correct, B और सी सही है। ये चारों आपको एक एक करके ऑप्शन दिए गए हैं। तो जो क्वेश्चन है आपका 25, क्वेश्चन नंबर 25 दिया गया, इसका जो राइट आंसर होगा आपका क्वेश्चन 25 का राइट आंसर क्या है आपका, जो क्वेश्चन है आपका 25, इसका राइट आंसर आपका ए बी आर करेक्ट, यानी कि ए बी आर, ए और बी क्या है, दोनों के दोनों आपके सही है। तो ए बी में क्या दिया गया था आपका, ए बी था आपका जनरल, जनरल इंफॉर्मेशन, जो आपका ए था, ए पे दिया गया था आपका general information programme, general information programme PGI, PGI ये आपको दिया गया था फर्स्ट। और बी क्या था आपका world scientific information, world scientific information, information system, information system UNISIST, UNISIST ये आपको दिया गया था।
तो जो आपको एक टर्म बताई गई है, जैसे टर्म बार बार आपको बता रही हूँ, यूनिवर्सिटी इस तरह के I S B N, I S B A D, इस तरह की जो टर्म आपको आते हैं इनकी फुल फॉर्म आपने पता होनी चाहिए। चलिए क्वेश्चन 25 का आपका ऑप्शन ए राइट आंसर था, ए बी दोनों के दोनों क्या थे इसमें सही थे। चलिए नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं। नेक्स्ट पेज है अब आपका क्वेश्चन नंबर 26। नेक्स्ट क्या है आपका क्वेश्चन नंबर छब्बीसवा है। अब आपका क्वेश्चन 26 में पूछा गया है आपका विच क्वेश्चन 26 आपका who was the first director of Raja Ram Mohan Roy library foundation. Raja Ram Mohan Roy जो library फाउंडेशन के जो प्रथम निदेशक थे वो कौन थे? आपसे पूछा गया है जो राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन है यानी R R R L F, क्या आपकी R R R L F जो आपका है राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन, इसके प्रथम निदेशक पूछा गया है। प्रथम निदेशक यानी कि जो फर्स्ट डायरेक्टर थे वो कौन थे? फर्स्ट डायरेक्टर पूछे गए हैं जो राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन थे, इसकी जो स्थापना यानी कि स्टैब्लिश कब हुई थी? 1972 में स्टैब्लिश की गई थी। जो राजा राम मोहन रॉय थे उनके 200वें जन्मदिन पर इसे स्टैब्लिश किया गया था, इसकी स्थापना की गई थी। अब आपको इसके जो फर्स्ट डायरेक्टर है यानी कि फर्स्ट जो फाउंड फर्स्ट डायरेक्टर थे, प्रथम जो निदेशक है वो कौन थे? ऑप्शन है अब आपका B S Kesavan, option B D R Kalia, option C B P Barua, option D S Basharuddin. ये चारों आपके ऑप्शन दिए गए हैं। तो कौन थे जो प्रथम निदेशक थे, वे कौन थे आपके जो प्रथम निदेशक थे वो कौन थे? प्रथम निदेशक थे आपके B P Barua. B P Barua जो थे वे क्या थे? प्रथम निदेशक थे। प्रथम निदेशक कौन थे? बी पी बरुआ जो थे इसके प्रथम निदेशक है। प्रथम तो इसका क्वेश्चन 26 का ऑप्शन सी बी पी बरुआ इसका राइट आंसर है। बी पी बरुआ जो है इसका राइट आंसर है। जो आपके बी एस, जो बी एस केसवन थे, बी एस केसवन जो आपके हैं, बी एस केसवन क्या थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रीय पुस्तकालय अध्यक्ष उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ बासठ के थे। तो जो बी एस केसवन थे वे कब से कब तक थे? उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके उन्नीस सौ बासठ तक। उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ बासठ तक कौन थे? बी एस केसवन थे, जो स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रीय पुस्तकालय अध्यक्ष थे। प्रथम क्या थे? राष्ट्रीय पुस्तकालय अध्यक्ष थे। प्रथम राष्ट्रीय पुस्तकालय अध्यक्ष थे कौन? जो बीस पुस्तकालय अध्यक्ष थे आपके कौन? जो B S Kesavan, B S Kesavan थे।
जो आपके जो आपके बी एस केशवन है, ये क्या है? राष्ट्रीय ग्रंथ सूची के पिता के नाम से भी जाने जाते हैं। किसके नाम से? जो बी एस केशवन है, ये राष्ट्रीय ग्रंथ सूची के, राष्ट्रीय ग्रंथ सूची के, राष्ट्रीय ग्रंथ सूची के पिता के नाम से भी जाने जाते हैं। किसके? फादर, यानी कि जो राष्ट्रीय ग्रंथ सूची है उसके पिता के नाम से भी किसे जाना जाता है? बी एस बी एस केशवन को जाना जाता है। इनकी मृत्यु कब हुई थी? अगर आपसे पूछने लगे बी एस केशवन थे, जो इनकी मृत्यु हुई थी वो कब हुई थी? 16 फरवरी। कब? 16 फरवरी 2000 में इनकी मृत्यु हुई थी। कब? 16 फरवरी 2000 में केस जो आपके बी एस केशवन थे इनकी मृत्यु हो गई थी। इनकी जो मृत्यु हुई थी वो कब हुई थी? सोलह फरवरी 2000 में इनकी मृत्यु हो गई थी। और जो इन्होंने जो प्रथम यानी स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रीय पुस्तकालय अध्यक्ष कौन थे? बी एस केशवन थे। कब से कब तक? उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक थे। और इन्हें राष्ट्रीय ग्रंथ सूची के पिता के नाम से भी जाना जाता है। जो बी एस केशवन है इन्हें राष्ट्रीय ग्रंथ सूची के पिता के नाम से भी जाना जाता है। और जो वर्तमान में आपके वर्तमान में जो आपके राजा राम मोहन रॉय library यानी फाउंडेशन के जो डायरेक्टर है वर्तमान में यानी प्रेजेंट टाइम में, वो कौन है? प्रोफेसर ब्रिज किशोर शर्मा। कौन है जो आपके वर्तमान यानी प्रेजेंट में है? आपके प्रेजेंट में कौन है? प्रेजेंट में जो आपके दिए गए हैं प्रेजेंट में कौन है? Professor professor Brij Kishore Sharma. Professor Brij Kishore Sharma आपके प्रेजेंट में है। जो प्रेजेंट में है वे कौन है आपके? प्रेजेंट में आपके दिए गए हैं ब्रिज किशोर शर्मा, ब्रिज प्रोफेसर जो प्रेजेंट है अब आपके जो डायरेक्टर है राजा राम मोहन रॉय library फाउंडेशन के प्रोफेसर ब्रिज किशोर शर्मा। ये आपको पता होना चाहिए कौन? जो ब्रिज किशोर शर्मा, ब्रिज किशोर शर्मा जो है वे प्रेजेंट में डायरेक्टर है किसके? राजा राम मोहन रॉय library फाउंडेशन के। और जो आपके बेसव बे एस केशवन थे इनकी मृत्यु आपकी 16 फरवरी 2000 में हो गई थी। चलिए क्वेश्चन 26 का आपका राइट आंसर ऑप्शन सी था, बीपी बरुआ इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number 27। Question number 27 आपका दिया गया prefix element of ISBN consist of dash number of digit का प्रत्यय तत्व डैश अंकों की संख्या से बना है। जो प्रीफिक्स एलिमेंट है किसका? ISBN consist of dash number of digit का प्रत्यय तत्व डैश अंकों की संख्या से बना है।
Option A three, option B five, option C four, option D two. ये चारों आपको ऑप्शन दिए गए। ये क्वेश्चन भी आपका इम्पोर्टेंट है, जो आपका I S B N यानी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर ये आपको दिया गया है। तत्व जो है वो किससे बना है, जो आपका ये प्रीफिक्स है ये कितने का है, तो इसका जो राइट आंसर है तीन अंकों, कितने का, तीन अंकों का है। क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन ए थ्री क्या है इसका राइट आंसर है। I S B N जो है आपका, जो I S B N का जो तत्व बना है तीन अंकों से बना है, तीन अंकों से बना है। किसके द्वारा, R R R L F, R R L F के द्वारा बना था। आर आर एल एफ के द्वारा ये दो हज़ार, किसके, आर एल एफ के द्वारा दो हज़ार तीन में, दो हज़ार तीन में I S B N में जो I S B N थी आपकी I S B N, इसमें दस अंकों में आता था। कितने, दस अंक थे जो दो हज़ार तीन में आर आर एल एफ के द्वारा ये आपको दिया गया है। ये क्या है आपका तीन, इसका राइट आंसर है जो आपका दो हज़ार तीन में, दो हज़ार तीन यानी कि दो हज़ार तीन में कितने थे I S B N के जो अंक थे वो दस थे, दस। लेकिन क्या जब दो हज़ार सात, दो हज़ार सात से दो हज़ार सात में कितने हो गए, दो हज़ार सात में जो अंक हो गए वे कितने थे, तेरह तो इसमें अंक हो गए और पाँच क्या थे, भाग हो गए। तेरह अंक और पाँच भाग, तेरह क्या थे इसमें अंक हो गए और पाँच इसके भाग हो गए। तो ये क्या था, ये I S B N जो आर आर एफ के द्वारा यानी राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन के द्वारा हुआ, जिसका जो मुख्यालय आपका जो आर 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 एफ है, ये आपसे बार बार क्वेश्चन आता है। जो आर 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 एफ है इसका राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन, इसकी जो स्थापना थी आपकी उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी। जो राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन के दो सौवें जन्मदिन, कौन से दो सौवें जन्मदिन पर, और जो इसका इसकी जो स्थापना थी वो उन्नीस सौ बहत्तर में की गई। और जो इसका हेडक्वार्टर यानी जो मुख्यालय था आर आर एफ का, वो कहाँ पर है, मुख्यालय इसका कलकत्ता में है। कहाँ पर, कलकत्ता में इसका मुख्यालय है। जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है, कलकत्ता में। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। दो हज़ार तीन में कितने अंक थे, दस अंक थे, और दो हज़ार सात से कितने ऐड हो गए, तेरह अंक हो गए और पाँच भाग हो गए। तेरह अंक और पाँच क्या थे इसके भाग हो गए। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपका question number twenty eight. Question number twenty eight है। क्वेश्चन ट्वेंटी एट में दिया गया आपका which of the following are the which Which of the following are the objectives of R R R L F? निम्नलिखित में से R R R L F के उद्देश्य क्या है? जो आर आर एल एफ है यानी राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन है, उसके जो ऑब्जेक्टिव्स है यानी उद्देश्य है वो क्या है? पहला आपका दिया गया to act as referral centre, संदर्भ केंद्र के रूप में कार्य करना। बी आपका to act as clearing house, clearing house के रूप में कार्य करना। C to promote reading habit, पढ़ने की आदत को प्रोत्साहित करना। डी आपका टू प्रमोट library मूवमेंट, पुस्तकालय आंदोलन को प्रोत्साहन देना। ये चार आपको दिया गया है, तो बताइए क्या क्या उसके मोटिव्स है, उद्देश्य है किसके? जो राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन है उसके जो मोटिव है वो कौन कौन से हैं, मोटिव आपसे पूछा गया है। तो मोटिव क्या है आपके, मोटिव दिया गया है इसमें, जो मोटिव है आपका एक तो टू, मोटिव क्या है, to act as referral centre, संदर्भ केंद्रों के रूप में कार्य करना। नेक्स्ट है आपका टू प्रमोट library मूवमेंट, पुस्तकालय आंदोलन को प्रोत्साहन देना। यानी कि ए और डी क्या है इसके मोटिव है किसके, जो आपके राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन है इसके जो उद्देश्य है, ऑब्जेक्ट्स है, वे कौन कौन से संदर्भ केंद्र के रूप में कार्य करना और पुस्तकालय आंदोलन को प्रोत्साहन देना। चलिए नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं, इसके कोड्स देखते हैं। कोड्स आपको दिया गया ऑप्शन है अब आपका A B are correct, A B सही है। Option B, B C are correct, B C सही है। Option C A D are correct, A D सही है। Option D C D are correct, C D सही है। तो क्या क्या सही था आपका, ए और डी आपका सही था, ए और डी क्या था आपका सही था। तो कौन से ऑप्शन में आपको दिया गया, ए डी आपको ऑप्शन सी में दिया गया है। तो क्वेश्चन 28 का ऑप्शन सी क्या होगा, राइट आंसर। क्वेश्चन 28 का ऑप्शन सी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन 29 का ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन 29 अब आपको दिया गया है। क्वेश्चन 29 में पूछा गया है in which of the following places the zonal offices of R R R L F are located. In which of the following places the zonal offices of R R R L F are located. निम्नलिखित किन स्थानों पर आर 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 एल एफ के क्षेत्रीय कार्यालय, क्षेत्रीय कार्यालय है? जो आपकी राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन है उसके जो क्षेत्रीय यानी कि जो क्षेत्रीय जो कार्यालय है वे कहाँ कहाँ पर है, किन स्थानों पर है? Option A Delhi, Option B Trivandrum, option C Mumbai, option D Hyderabad. तो बताइए जो राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन है उसके जो क्षेत्रीय कार्यालय है वो कहाँ कहाँ पर है? क्षेत्रीय कार्यालय पूछे गए तो क्षेत्रीय जो कार्यालय है कहाँ पर है आपके? क्षेत्रीय कार्यालय पूछा गया है तो क्षेत्रीय जो कार्यालय है वो कहाँ कहाँ पर आपके? दिल्ली और आपके दिल्ली और कहाँ पर है? दिल्ली में है, दिल्ली हो गया इसका, और मुंबई, दिल्ली और मुंबई में इसके क्षेत्रीय कार्यालय है। कहाँ कहाँ? दिल्ली और मुंबई में। जो आर आर एल एफ है, राजा राम मोहन, राजा राम मोहन, राजा राम मोहन Roy library foundation, library foundation foundation है। इसकी जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ बहत्तर में की गई है। इसका जो हेडक्वार्टर है आपका वो कहाँ पर है? हेडक्वार्टर जो इसका है वो आपका कहाँ पर है? कलकत्ता में है। कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है। कोलकाता में क्या है इसका हेडक्वार्टर आपका दिया गया है। कहाँ पर? और जो इसके क्षेत्रीय है, क्षेत्रीय जो कार्यालय है वो आपके अभी बताए गए दिल्ली और मुंबई में इसके क्षेत्रीय कार्यालय है। और इनका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? कलकत्ता में स्थित है, कोलकाता में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। चलिए इसका पूरा नाम क्या है आपका? राजा राम मोहन रॉय library फाउंडेशन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलिए इसके कोड आपको दिए गए होंगे, नीचे कोड्स आपके दिए गए हैं। ऑप्शन ए आपका A D are correct, A और डी सही है। Option B A and C are correct, A C सही है। Option C B and D are correct, B और डी सही है। Option D B and C are correct, B और सी सही है। तो जो इसका राइट आंसर होगा आपका क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर क्या है आपका? ए था आपका, दिल्ली और मुंबई आपका सही था। दिल्ली और मुंबई क्या था आपका सही था। तो ये ऑप्शन बी ए और सी क्या था इसका सही है। तो जो क्षेत्रीय कार्यालय आपके आर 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 एल एफ के वो कौन कहाँ कहाँ पर है? वो जो आपके है दिल्ली में, दिल्ली और मुंबई में, दिल्ली और मुंबई में क्षेत्रीय कार्यालय किसके? जो आपके आर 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 एल एफ है, राजा राम मोहन रॉय library फाउंडेशन, इसके जो क्षेत्रीय कार्यालय है वे दिल्ली और मुंबई में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? क्वेश्चन थर्टी आपका दिया गया है। क्वेश्चन थर्टीन में पूछा गया I S B N stands for, I S B N का आशय। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन थर्टी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार जो आपका पूर्ण रूप यानी I S B N का पूर्ण रूप आपसे पूछा जाता है। तो पूर्ण रूप क्या है आपका I S B N का? International standard book number. Option A आपका international standard book number. Next आपका option B Indian standard book number, option C international standard bibliographic number, option D Indian standard bibliographic number. तो जो I S B N है इसका पूरा नाम क्या है? पूर्ण रूप आपका है international standard book number. Option A क्या है इसका राइट है? क्वेश्चन थर्टी का ऑप्शन ए राइट आंसर है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बुक नंबर। दो हज़ार तीन में, दो हज़ार तीन में जो आपके थे कितने अंक थे? दस अंक थे। देन दो हज़ार सात, दो हज़ार एक जनवरी दो हज़ार सात से इसमें तेरह तो इसमें अंक हो गए। कितने अंक? तेरह अंक और पाँच भाग हो गए थे दो हज़ार एक जनवरी दो हज़ार सात के बाद। इसमें तेरह अंक हो गए और पाँच इसके भाग हो गए थे I S B N. इसका जो मुख्यालय आपका जो I S B N है ये आपका आर आर एल एफ के द्वारा दिया जाता है, यानी कि राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। इसका जो मुख्यालय है दो हज़ार ग्यारह में दिल्ली में हो गया। कहाँ पर? दो हज़ार ग्यारह से जो आपका मुख्यालय है वो कहाँ पर है? दिल्ली में। दो हज़ार ग्यारह से, दो हज़ार ग्यारह से जो मुख्यालय आपका हेडक्वार्टर है I S B N का वो कहाँ पर है? दिल्ली में है। दिल्ली इसका हेडक्वार्टर होगा। किसका? I S B N का जो हेडक्वार्टर है वो दिल्ली में है। दो हज़ार ग्यारह से दिल्ली में हो गया। तो क्वेश्चन थर्टी क्या आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपका question number thirty one. Question thirty one आपका दिया गया है R R R L F is concerned with the promotion of dash. R R L F किसकी उन्नति से संबंधित है? तो बताइए जो आर आर एल एफ है यानी राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन है, जिसकी स्थापना आपकी उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी और दो सौवें राजा राम मोहन रॉय के दो सौवें जन्मदिन पर इसका मुख्यालय आपका कलकत्ता में स्थित है। इसके जो आर आर एल एफ है इसके जो क्षेत्रीय कार्यक्रम है वो कहाँ कहाँ होता है? दिल्ली और मुंबई में इसके क्षेत्रीय कार्यक्रम है। आर आर एल एफ से जो भी रिलेटेड आपकी बात है वो बार बार क्या आपको रिकॉल कराई जा रही है, जो जो इम्पोर्टेंट है आपके आर आर एल एफ से, राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन से, जिससे आपको याद रहे, रिकॉल आपको बार बार कराया जा रहा है। चलिए जो इसका आर आर एल एफ है इसकी जो उन्नति है वो किससे संबंधित है? ऑप्शन है आपका रिसर्च library शोध पुस्तकालय, ऑप्शन बी एकेडमिक library शैक्षणिक पुस्तकालय, ऑप्शन सी स्पेशल लाइब्रेरीज विशिष्ट पुस्तकालय, ऑप्शन डी पब्लिक library सार्वजनिक पुस्तकालय। तो क्वेश्चन थर्टी वन था आपका R R L F is concern with the promotion of dash. R R R L F किसकी उन्नति से संबंधित है? तो किसकी उन्नति से संबंधित है? पब्लिक library यानी सार्वजनिक जो पुस्तकालय है उसकी उन्नति से क्या संबंधित है? आर आर एल एफ संबंधित है।
जो पब्लिक library की उन्नति होगी उससे क्या है, संबंधित है, उन्नति से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट, जो आर आर एल एफ है इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर आपका कलकत्ता में और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी। चलिए नेक्स्ट, क्षेत्रीय आपको बता ही दिया, जो क्षेत्रीय है इसके जो कार्यक्रम हैं वे कहाँ कहाँ होते हैं, दिल्ली और मुंबई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका question number thirty two. Question number thirty two है अब अब आपका क्वेश्चन थर्टी टू में पूछा गया है, Raja Ram Mohan Roy National Agency for I S B N is located at. Raja Ram Mohan Roy National Agency for I S B N कहाँ स्थित है? Raja Ram Mohan Roy National Agency for I S B N is located at. तो राजा राम मोहन राय नेशनल जो एजेंसी है फॉर I S B N कहाँ स्थित है, कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। जो Raja Ram Mohan Roy National Agency for I S B N है जो वो कहाँ पर स्थित है, कहाँ स्थित है। I S B N में 2003, I S जो बी एन है 2003 में कितने अंक थे, 10 अंक थे। और 2001 जनवरी 1 जनवरी 2007 से कितने अंक हो गए, 2007 से इसमें 13 तो अंक हो गए और 5 क्या हो गए इसके, 13 अंक और 5 इसके भाग हो गए। और 2011, 2011 से जो इसका मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है आपका कहाँ पर है, दिल्ली में है। कहाँ पर, दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और जो आपका, आपका दिया गया है राजा राम मोहन रॉय नेशनल, ये आपका क्या है, उन्नीस सौ बहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी दो सौवें जन्मदिन पर, दो सौवें जन्मदिन पर। और जो इसकी जो इसका मुख्यालय है वो कहाँ पर है, हेडक्वार्टर आपका कोलकाता में है। कहाँ पर, कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है। और जो इसके क्षेत्रीय है जो कार्यक्रम है वो कहाँ कहाँ होते हैं, दिल्ली और मुंबई, दिल्ली मुंबई इसके क्षेत्रीय कार्यक्रम होते हैं। राजा राम मोहन राय नेशनल एजेंसी आपको दिया गया जो राजा राम मोहन रॉय है आपका। चलिए अब आपसे पूछा गया है इसका जो राइट ऑप्शन है आपका Mumbai, option B Chennai, option C Delhi, option D Kolkata. इसमें पूछा गया है जो Raja Ram Mohan Roy National Agency for I S B N कहाँ स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है वो आपकी दिल्ली में स्थित है। क्वेश्चन 32 का ऑप्शन सी दिल्ली इसका राइट आंसर है। I S B N से रिलेटेड जो आपका दिया गया 2003 में कितने अंक थे, 10 अंक थे और 1 जनवरी 2007 से 13 अंक हो गए और 5 क्या हो गए इसके भाग हो गए। 2011 से इसका मुख्यालय दिल्ली में आ गया। और जो राजा राम मोहन राय library फाउंडेशन है, इसका जो मुख्यालय है वो आपका कलकत्ता है। दो सौवें जन्मदिन पर इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में। इसके क्षेत्रीय जो कार्यक्रम है वह दिल्ली और मुंबई में होते हैं। क्वेश्चन थर्टी टू का ऑप्शन सी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका question number thirty three. Question number thirty three अब आपका दिया गया है। क्वेश्चन थर्टी थ्री में पूछा गया है, असर्शन है आपका the curriculum of L I S education in India is mostly unsteady as local L I C requirement vary. Assertion क्या आपका, the curriculum of L I C education in India is mostly unsteady as local L I S requirement vary. अभिकथन है भारत में एल आई सी शिक्षा की पाठ्यचर्या अधिकांश अदृढ़ है क्योंकि स्थानीय एल आई सी आवश्यकताएं भिन्न होती है। अभिकथन क्या आपका, भारत में L I C L I S शिक्षा की पाठ्यचर्या अधिकांशतः अदृढ़ है क्योंकि स्थानीय एल आई सी आवश्यकताएं भिन्न होती है। रीज़न, रीज़न क्या है आपका, adoption of U G C model syllabus is not mandatory for the L I C schools in India. तर्क है आपका यूजीसी आदर्श पाठ्यक्रम भारत में एल आई एस विद्यालयों के लिए अनिवार्य नहीं है। तर्क क्या आपका, यूजीसी आदर्श पाठ्यक्रम भारत में एल आई एस विद्यालयों के लिए अनिवार्य नहीं है, अनिवार्य नहीं है। चलिए अब इसके ऑप्शन दिए गए आपके कोड्स हैं। कोड्स ऑप्शन है आपका A is true but R is false, A सही है लेकिन आर गलत है। Option B A is false but R is true, A गलत है लेकिन आर सही है। Option C both A and R are true, A और आर दोनों सही है। Option D both A and R are false, A और आर दोनों गलत है। तो क्वेश्चन थर्टी थ्री का राइट आंसर क्या है आपका, both A and R are true, A और आर दोनों सही है। क्वेश्चन थर्टी थ्री का ऑप्शन सी राइट आंसर है। क्वेश्चन थर्टी थ्री का ऑप्शन सी क्या है आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। क्वेश्चन है अब आपका थर्टी फोर क्वेश्चन दिया गया है। क्वेश्चन थर्टी फोर में पूछा गया है what is the name of the initiative taken by the UGC to provide a twenty-four into seven online storehouse of all academic awards issued by different academic institutions all over the country.
क्वेश्चन में दिया गया what is the name of the initiative taken by the UGC to provide a twenty four into seven online store house of all academic awards issue by different academic institution all over the country. देश भर में विभिन्न अकादमिक संस्थानों द्वारा जारी किए जाने वाले सभी शैक्षणिक उपाधियों का एक 24/7 ऑनलाइन स्टोर हाउस प्रदान करने के लिए यूजीसी द्वारा की गई पहल का नाम क्या है? तो देश भर में विभिन्न अकादमिक संस्थानों द्वारा जारी किए जाने वाले सभी शैक्षणिक उपाधियों का एक 24/7 ऑनलाइन स्टोर हाउस प्रदान करने के लिए यूजीसी द्वारा की गई पहल का नाम क्या है? ऑप्शन है आपका National Mission on Education through Information and Communication Technology NMEICT, National Mission on Education you Information and Communication Technology NMEICT. Option B National Academic Depository NAD, National Academic Depository NAD. Option C HEI online registration portal, HEI online registration portal. Option D Swayam Prabha, Swayam Prabha. तो बताइए क्वेश्चन 34 है आपका, क्वेश्चन नंबर 34, इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन 34 का राइट आंसर क्या है? क्वेश्चन 34 का राइट आंसर है आपका National Academic Depository NAD, National Academic Depository NAD इसका राइट आंसर। क्वेश्चन 34 का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। जो किसके, जो एन ए आपका था ये एन ए डी है, ये किसके द्वारा स्थापित किया गया? यूजीसी के द्वारा स्थापित किया गया है, स्थापित किया गया है। तो क्वेश्चन 34 का ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका क्वेश्चन नंबर 35। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question 35, identify the, identify the penalty in case of plagiarism at level 2 in academic and research publication as per UGC Promotion of Academic Integrity and Prevention of Plagiarism in Higher Education Institution Regulation 2018. Question 35 में आपका दिया गया identify the penalty in case of plagiarism at level 2 in academic and research publication as per UGC Promotion of Academic Integrity and Prevention of Plagiarism in Higher Education Institution Regulation 2018। Option है आपका नो पेनल्टी, Option B shall be denied a right to one annual increment. Option C shall be denied a right to two successive annual increments. Option D shall be denied a right to three successive annual increments. Increments. तो क्वेश्चन था आपका थर्टी फाइव, इसका राइट आंसर क्या आपका क्वेश्चन थर्टी फाइव का राइट आंसर आपका shall be denied a right to one annual increment. Question thirty five का ऑप्शन बी क्या होगा, इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका question number thirty six. Question number thirty six आपका दिया गया क्वेश्चन थर्टी सिक्स में पूछा गया कौन सा कौन सा I S B N तत्व किसी विशिष्ट प्रकाशक या प्रकाशन विवरण को अभिनिर्धारित करता है। कौन सा I S B N तत्व किसी विशिष्ट प्रकाशक या प्रकाशन विवरण को अभिनिर्धारित करता है। Which I S B N element identify the particular publisher और imprint. Which I S B N element identifies the particular publisher of imprint. Imprint. Option है आपका रजिस्ट्रेशन एलिमेंट, रजिस्ट्रेड तत्व। ऑप्शन बी प्रकाशन तत्व, पब्लिकेशन एलिमेंट। ऑप्शन सी पंजीयन समूह तत्व, registration group element. Option D जांच अंक, चेक डिजिट, चेक डिजिट। ये आपका दिया गया है। तो बताइए कौन सा I S B N तत्व किसी विशिष्ट प्रकाशक या प्रकाशन विवरण को अभिनिर्धारित करता है। तो कौन सा करता है? प्रकाशन तत्व, पब्लिकेशन एलिमेंट। क्वेश्चन थर्टी सिक्स का ऑप्शन बी क्या है आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन थर्टी सिक्स का ऑप्शन बी राइट आंसर है। ये आपका प्रकाशन तत्व या पब्लिकेशन एलिमेंट इसका राइट होगा। जो आपको अगर प्रीवियस ओल्ड पेपर अगर आपको चाहिए तो ओल्ड पेपर आपके लिए प्रोवाइड है, अवेलेबल है। ओल्ड पेपर आपके लिए अगर आपको चाहिए तो आप ले खरीद सकते हैं। उसका जो लिंक होगा ओल्ड पेपर का, आपको ओल्ड पेपर जो आपको तीस रुपये में मिल रहा है। प्रीवियस ईयर के जो पेपर है आपके टीजीटी library science के, ये आपको तीस रुपये में मिल जाएंगे। लिंक आपको लिंक जो होगा वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से परचेज कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर से आपको क्वेश्चन देखने को मिले। अगर जो संडे में आपका एग्ज़ाम हुआ था टीजीटी साइंस और टीजीटी, टीजीटी साइंस और टीजीटी एसएसटी दोनों का जो पेपर आपका हुआ है, संडे में जो आपका पेपर हुआ था उसमें प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन आए थे, इसलिए आपको बोला जा रहा है कि आप प्रीवियस ईयर के जो पेपर है वे निकालिए। प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन आपके मिलते हैं। प्रीवियस ईयर के पेपर अगर आपको चाहिए तो आप खरीद सकते हो, मात्र तीस रुपये में आपको प्रीवियस ईयर के पेपर मिल रहे हैं। जो इसका लिंक है प्रीवियस ईयर के पेपर का, अगर आपको ख़रीदने हो तो ख़रीदने का जो आपको लिंक होगा वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप खरीद सकते हैं। तीस रुपये में आपको library science के प्रीवियस ईयर के पेपर मिल रहे हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे आपकी मर्जी है। नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Question number thirty seven. Next question है अब आपका क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका question number thirty seven. Question thirty seven में आपका दिया गया है arrange the following library association, arrange the following library association according to ascending order of their year of establishment. निम्नलिखित पुस्तकालय संघों को उनके स्थापना वर्ष के हिसाब से आरोही क्रम में लिखिए। असेंडिंग ऑर्डर में आपको लिखना है। ऑप्शन है आपका IFLA, I F L A, IFLA. Option second है आपका एस एल ए, तीसरा है आपका स्लिप, चौथा आपका ए एल ए है, A L A American library association, S L A आपका special library association. Choose the correct answer from the following option. निम्न में सही उत्तर का क्या आपको चयन करना है। तो इसका जो आरोही क्रम में आपको लिखना था, इसका पहले क्या आपका, पहले आपका ए एल ए है, ए एल ए, फिर आपका एस एल ए है स्पेशल लाइब्रेरी एसोसिएशन, देन आपका इफ्ला है, इफ्ला, फिर आपका बचा हुआ है, बचा क्या आपका स्लिप, ये आपका स्थापना यानी कि चौथा दूसरा पहला तीसरा, ये क्या आपका ऑरेंज में होगा ईयर के अकॉर्डिंग। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अब आपका ऑफ कोर्स में देखते हैं। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या आपका राइट है। ऑप्शन ए में आपको चौथा दूसरा पहला तीसरा दिया गया है। तो क्वेश्चन थर्टी सेवन का ऑप्शन ए क्या है राइट आंसर है। चलिए सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका question number thirty eight. Question number thirty eight अब आपका दिया गया। क्वेश्चन थर्टी एट में पूछा गया universal bibliographic control concept was coined by. सार्वभौमिक ग्रंथ सूची नियंत्रण की धारणा किसके द्वारा प्रतिपादित की गई? तो सार्वभौमिक जो ग्रंथ सूची नियंत्रण की जो धारणा थी वो किसके द्वारा प्रतिपादित की गई? तो बताइए किसके द्वारा प्रतिपादित की गई है? Option A American library association, option B Indian library association, option C international federation of library association and institution, option D Indian association of special libraries and information centres. तो जो आपकी universal bibliographic control concept was coined by, was coined by, तो इसका राइट आंसर क्या आपका international federation of library association and institution. ये क्वेश्चन आपका थर्टी एट क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
क्वेश्चन थर्टी एट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन थर्टी एट में पूछा गया था universal bibliographic control concept was coined by. तो इसका जो राइट आंसर आपका सार्वभौमिक ग्रंथ सूची नियंत्रण की धारणा किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी? तो ये international federation of library association and institution इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन थर्टी एट का ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपका question number thirty nine. Question number thirty nine, question thirty nine में पूछा गया American library association headquarter is situated at which place. American पुस्तकालय संघ का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है, यानी किस स्थान पर है, किसका जो आपका अमेरिकन है यानी कि A L A, A L A का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? Option A house, option A क्या है इसका Houston, option B Los Angeles, option C Chicago, option D New York. तो बताइए जो आपका अमेरिकन पुस्तकालय संघ है उसका जो मुख्यालय है वो कौन से स्थान पर है, किस स्थान पर उसका मुख्यालय हेडक्वार्टर है? तो कौन से स्थान पर होगा? शिकागो में। क्वेश्चन थर्टी नाइन का ऑप्शन सी शिकागो क्या है इसका राइट आंसर है। तो शिकागो में इसका मुख्यालय होगा। जो ए एल ए है इसका जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है आपका शिकागो में है। कहाँ पर? शिकागो में। ये क्वेश्चन भी आपका इम्पोर्टेंट है। इसका एक तो पूर्ण रूप यानी कि आपका ए एल ए की <coughs> सॉरी जो ए एल ए है ये क्वेश्चन आपका इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन थर्टी नाइन आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ए एल ए की आपसे ए एल ए अगर आपको दिया गया इसकी फुल फॉर्म आपसे पूछ सकते हैं। इसकी फुल फॉर्म क्या है आपकी? American library association. American library association क्या है इसकी फुल फॉर्म है। देन आपसे पूछ सकते हैं इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? शिकागो है। इसी तरह से इसकी और भी टर्म है, जैसे आपकी एस एल ए हो गया, यूनिसिस्ट हो गया, यूनिसिस्ट हो गया आपका, यूनेस्को हो गया, यूनेस्को हो गया, I S B N हो गया, I S B N है आपका, R R R L F है, और भी बहुत सारे आपकी इस तरह के टर्म हैं जिनका आपको पता होना चाहिए, उनकी फुल फॉर्म आपने पता होनी चाहिए। यूजीसी हो गया एंड अदर और है, बहुत सी इस तरह की टर्म आपकी बार बार आ रही है, ये आपसे पूछा जा रहा है, इंपॉर्टेंट है इस तरह की टर्म आपके लिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं अब हम नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है अब आपका question number forty. Question number forty आपका दिया गया लास्ट क्वेश्चन है। प्रीवियस ईयर के आप पेपर निकालिए, जितने ज़्यादा आप प्रीवियस ईयर के पेपर की प्रैक्टिस कर लोगे, क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कर लोगे, जो अब तक जितने भी आपकी क्लास हो चुकी है, जितने आपको क्वेश्चन कराए जा चुके हैं, उन सभी क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस कीजिए।
जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। और प्रीवियस ईयर के पेपर आप निकालिए, प्रीवियस ईयर के पेपर का आपको बेनिफिट एग्जाम में देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन आपके रिपीट होते हैं, तो इसलिए प्रीवियस ईयर के पेपर आपके लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। अगर आप उन्हें निकालोगे तो कुछ ना कुछ आपको एग्जाम के टाइम में बेनिफिट उनका मिलेगा, क्योंकि जो टीजीटी एसएसटी और टीजीटी साइंस का पेपर हुआ है उसमें रिपीट क्वेश्चन हुए हैं, तो इसलिए आपको ये निकालना चाहिए। कोई जो प्रीवियस ईयर के पेपर है वे आप निकालिए। तीस रुपये में, तीस रुपये की कीमत पर आपको प्रीवियस ईयर के पेपर मिल रहे हैं। अगर तीस रुपये में आपका फ्यूचर बनता है, अगर तीस रुपये में क्या आपका फ्यूचर बनता है तो आप तीस रुपये में प्रीवियस ईयर के पेपर खरीदिए। अगर आपके फ्यूचर के लिए ये बनता है तो आप तीस रुपये कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब हम आपका क्वेश्चन है फोर्टी, क्वेश्चन नंबर फोर्टी आपका दिया गया association of college, association of college and research and research library ASREL USA is a association of college and research library A C R L U S A क्या है? तो बताइए, जो association of college and research library research library A C R L U S A आपको दिया गया है, तो यू एस ए क्या है? ऑप्शन है आपका division of American library association, America पुस्तकालय संघ का प्रभाग। Option B division of special library association USA, विशिष्ट पुस्तकालय संघ का प्रभाग। Option C division of IFLA, IFLA का प्रभाग। Option D association for academic and research library, शैक्षणिक एवं अनुसंधान पुस्तकालयों का संघ। तो क्वेश्चन फोर्टी का पूछा गया था आपका association of college and research library यानी एसरिल यूएसए क्या है? तो जो एसरिल यूएसए है वो क्या है आपका? एसरिल यूएसए क्या है? तो एसरिल यूएसए आपका division of American library association, America पुस्तकालय संघ का प्रभाग। क्वेश्चन फोर्टी का ऑप्शन है क्या आपका राइट आंसर है। आप जितनी ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लोगे उतना आपके लिए बेनिफिट है। जितनी अब तक आपकी क्लास हो चुकी है, थ्योरी की हो या फिर आपकी क्वेश्चन की या Marathon क्लास हो, जो भी आपकी क्लास है वो सभी आप कीजिए। अभी आपके पास टाइम है, छः मार्च में आपका पेपर है library का, तो उससे पहले आप जितनी ज़्यादा थ्योरी आपको करवाई जा चुकी है, थ्योरी भी आपकी कंप्लीट हो चुकी है थ्योरी।
जो आपकी चैप्टर वाइज जो थ्योरी थी वो भी आपकी कंप्लीट हो गई और क्वेश्चन आपके जो क्वेश्चन की मैराथन क्लास है वो आपको मिल ही रही है। डेली आपकी जो क्वेश्चन की मैराथन क्लास है वो आपको मिल रही है। तो अपना जितनी ज़्यादा आप क्वेश्चन की, जितनी ज़्यादा आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लोगे, क्वेश्चन की एक तो प्रैक्टिस कीजिए, साथ साथ आपको जो थ्योरी क्लास है आप उसे भी देखिए, जो थ्योरी की क्लास आपकी हो चुकी है उन्हें भी आप देखिए और क्वेश्चन की जो आपकी है वो तो कीजिए। और जो प्रीवियस ईयर के पेपर है, आपके प्रीवियस ईयर के जो आपके पेपर है उन्हें भी प्रीवियस ईयर के पेपर भी आप निकालिए। उसका बेनिफिट आपको जो बेनिफिट होगा ये आपको एग्ज़ाम में देखने को मिलेगा। बेनिफिट क्या आपको एग्ज़ाम के टाइम पे देखने को मिलेगा, तो उसका जो प्रीवियस ईयर के पेपर है उसका बेनिफिट आपको मिलेगा। प्रीवियस ईयर के पेपर आप ज़रूर निकालिए। चलिए क्वेश्चन आपके रिपीट होते हैं और जो आपकी टर्म है जो आपको बताया अभी जो यूनिसिस्ट इस तरह की आपकी जो टर्म है, यूनेस्को हो गए, इफ्ला हो गई, एएलए हो गई, आईएलए है, इस तरह की जो आपकी टर्म है, ये सभी टर्म जिस तरह की इस तरह की जो टर्म है, आरआरएलएफ हो गया आपका, इनकी स्थापना होगी, हेडक्वार्टर होगी, जो जो इनके इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपको पता होने चाहिए। जो कॉमन सी चीज़ है ये क्वेश्चन में आपके पूछे जाते हैं। क्वेश्चन में क्या पूछे जाते हैं, जो आपके फाइव लॉ है वे भी आपको पता होने चाहिए। पाँच के पाँच जो लॉ है आपके वो पता होनी चाहिए। आईएसबीएन की कितनी संख्या कब थी, ये आपके किसका मुख्यालय कब कहाँ है, ये आपको पता होना चाहिए, पता होना चाहिए। और जो आपके के के सेवन है और आपके जो एस रंगनाथन है, इनके जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो भी आपको पता होने चाहिए, क्योंकि इनसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। ये क्वेश्चन इनसे कुछ ना कुछ आपका क्वेश्चन बनेगा ही। और आपका जो बार बार आप देख रहे हो आर आर एल एफ है, इससे भी आपके बहुत से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो ये क्या आपको पता होना चाहिए, इससे जो जो रिलेटेड है आपका वो सभी आपको पता होना चाहिए। चलिए आज की जो क्लास है आपकी यहीं तक है। प्रीवियस ईयर के आप क्वेश्चन अगर परचेज करने हैं आपको तो तीस रुपये की कीमत पर आपको प्रीवियस ईयर के पेपर मिल रहे हैं। प्रीवियस ईयर के पेपर आपको तीस रुपये में मिल रहे हैं, तो आप प्रीवियस ईयर के पेपर खरीदिए और उनकी प्रैक्टिस कीजिए। उनकी भी क्या आपको कम से कम दो बार तो आप प्रीवियस ईयर के पेपर निकालिए, जिससे उसका उसका आपको बेनिफिट क्या एग्ज़ाम में देखने को मिलेगा, क्योंकि एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन है वे रिपीट हो रहे हैं। जो अभी संडे में आपका टीजीटी साइंस और टीजीटी एसएसटी का पेपर हुआ है उसमें क्वेश्चन आपके रिपीट पाए गए हैं, तो उस हिसाब से आपको क्या प्रीवियस ईयर के पेपर निकालने चाहिए। प्रीवियस ईयर के अगर आपको ओल्ड पेपर अगर आपको चाहिए library_science के, वो आपको तीस रुपये में मिल जाएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
ठीक है, अगर किसी चीज़, अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट क्लास में या कमेंट करके पूछ सकते हैं। जो आपकी क्लास है, जो आपकी क्लास आपको मिलती है, इसमें आप मैसेज कर देना, कमेंट कर देना अगर आपको परचेज़ करने में कोई भी दिक्कत होती है। चलिए आज की क्लास आपकी यही है। क्लास आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। YouTube चैनल PARIKSHASAHPATHI को Subscribe करके रखें और नोटिफिकेशन भी आप ऑन रखें। Thank you.